हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग सब? होप सो सब बढ़िया चल रहा है। और गाइस आज मैं आ गया हूँ चैप्टर नंबर 11 इलेक्ट्रिसिटी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मार्क करने। तो गाइस जो क्वेश्चन मैं आपको मार्क करा रहा हूँ उनको बहुत ही अच्छे से कर लेना, क्योंकि चांसेस बहुत ज़्यादा है यहीं से पेपर आने वाला है, राइट। अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करो ताकि वो लोग भी बहुत ईजिली पास हो जाएँ और उनका किसी के भी गाइस बोर्ड्स एग्जाम किसी के भी ख़राब नहीं जाए, राइट। तो गाइस स्टार्ट करते हैं अपन जल्दी से सबसे पहले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मार्क करने के साथ। तो सबसे पहले गाइस अगर मैं नीचे स्क्रॉल डाउन करता हूँ स्क्रॉल डाउन करता हूँ तो आपके पास ये सबसे पहले formula I is equal to Q upon T, आपको फॉर्मूला याद होना चाहिए। इसके बाद गाइस मैं बात करूँ तो ये वाला जो न्यूमेरिकल है आपका वन मार्क में आ सकते हैं, ऐसे सिंपल न्यूमेरिकल्स, इनको अच्छे से करो। इसके बाद guys question number two and three अपने लिए इंपॉर्टेंट है, ये वाला प्रॉब्लम अच्छे से करो। नेक्स्ट गाइस मैं नीचे आता हूँ पोटेंशियल डिफरेंस में, तो अगेन आपके पास एक फॉर्मूला आता है V is equal to W upon Q। इसके बाद गाइस मैं नीचे बात करूँ तो एग्जाम्पल नंबर 11.2 ये अपने लिए एक इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है, तो इस वाले एग्जाम्पल को बहुत ही अच्छे से प्रिपेयर करो। इसके बाद गाइस मैं नीचे आऊँ इधर पे तो आपके पास क्वेश्चन नंबर थर्ड जो है गाइस ये इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम है, तो इसको प्रिपेयर करना है। सर्किट डायग्राम्स गाइस आपके पास इंपॉर्टेंटली पेपर में आ सकते हैं, तो सर्किट डायग्राम्स के लिए आपको सारे जो भी ये सिंबल्स हैं इनको पता होना चाहिए, तो ये सारे सिंबल्स एक बार देख लेना, बहुत ही सिंपल है, ज़्यादा टफ नहीं है। ओम्स लॉ गाइस इस चैप्टर का श्योर शॉर्ट प्रॉब्लम है, यहाँ पे पक्का सवाल आने वाला है, आपको पक्का एक न्यूमेरिकल इस पे आने वाला है, तो आपको को इसको अच्छे से करके ही जाना है। न्यूमेरिकल कैसे आएंगे मैं आपको बता देता हूँ, तो स्क्रॉल डाउन करो यहाँ पे। सबसे पहले तो गाइस ये वाला question, what are the factors on which resistance of a conductor depends, आपको ये सारे फैक्टर्स प्रिपेयर करने हैं, राइट। इसके बाद गाइस मैं नीचे बात करूँ तो आपके पास एक प्रॉब्लम आता है, ये वाला एग्जाम्पल नंबर 11.1, 11.3, तो ये वाला अच्छे से प्रिपेयर करो, 11.4 अच्छे से प्रिपेयर करो, 11.5 अच्छे से प्रिपेयर करो। गाइस सारे न्यूमेरिकल्स इंपॉर्टेंट है, न्यूमेरिकल्स वो कुछ भी दे सकता है, राइट, इसलिए न्यूमेरिकल्स छोड़ के मत जाना, पेपर में आने की चांसेस इसके बहुत ज़्यादा हैं। तो गाइस जो मैंने आपको मार्क कराया था फर्स्ट प्रॉब्लम, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो इस वाले को बहुत ही अच्छे से करना। नेक्स्ट गाइस क्वेश्चन नंबर फोर्थ अपने लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, why are coils of electric toasters and electric irons made of an alloy, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम है। इसके बाद गाइस मैं बात करूँ resistance of a system of resistors की, तो गाइस यहीं से मैं आपको बोल रहा हूँ न्यूमेरिकल्स आएगा, जिसमें आपको एक सीरीज सर्किट दिया जाएगा, उसको आपको सिंप्लीफाई करना है और वोल्टेज या करंट निकालना रहेगा। जैसे एग्जाम्पल नंबर 11.7 ये वाला प्रॉब्लम आने की चांसेस हैं, राइट। स्क्रॉल डाउन करो यहाँ पे गाइस, दोनों क्वेश्चन गाइस, दोनों ही क्वेश्चन आपको प्रिपेयर करने हैं, NCERT के बहुत इंपॉर्टेंट है, पेपर में चांसेस हैं आ सकते हैं। पैरेलल की बात करूँ गाइस तो आपके पास जो डेरिवेशन है इसका, कि ये वाला फॉर्मूला कैसे डेराइव हुआ, ये अच्छे से प्रिपेयर कर लेना एक बार, कि डेरिवेशन ऑफ सीरीज़ का फॉर्मूला भी और पैरेलल का फॉर्मूला भी, ठीक है। 11.8 का एग्जाम्पल ये वाला इंपॉर्टेंट है गाइस। सारे एग्जाम्पल्स गाइस आपको घर जाके करने ही हैं इनको प्रिपेयर, पेपर में इन पे से कुछ भी आ सकता है, राइट। इसके बाद गाइस मैं बात करूँ क्वेश्चन नंबर टू अपने लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। Question number three utmost important guys के एडवांटेजेस ऑफ पैरेलल, क्या एडवांटेजेस है ओवर सीरीज, पेपर में आने के चांसेस बहुत ही बहुत ही बहुत ही ज़्यादा है, राइट, तो इसको अच्छे से करो। फिर हीटिंग इफेक्ट ऑफ करंट, तो आपको हीटिंग इफेक्ट ऑफ करंट के सारे फॉर्मुलेस पता होने चाहिए। H is equal to V I T होता है, H is equal to V I T, फिर आपके बाद H is equal to I square R T. इसके बाद गाइस एग्जाम्पल नंबर 11.10 ये आपको अच्छे से करना है, 11.11 ये भी वाला आपको अच्छे से करना है। इसके बाद गाइस नीचे आ जाओ, ये वाले क्वेश्चन की बात करूँ तो question number 1, question number 2, question number 3, तीनों न्यूमेरिकल्स आपके लिए गाइस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके बाद गाइस मैं नीचे हूँ इलेक्ट्रिक पावर, तो इलेक्ट्रिक पावर का फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए, इसका फॉर्मूला क्या होता है, ये रिश्ता आपको पहचानना है, ये रिश्ता आपके लिए इंपॉर्टेंट है। 1 किलो वाट आवर 3.6 इंटू टेन की पावर 6 जूल्स के बराबर होता है। 11.2 इज़ ओके, आप इसको स्किप कर सकते हैं। 11.3 again guys very very important है। इसके बाद गाइस आपका क्वेश्चन नंबर 2 इस वाले का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके बाद गाइस मैं नीचे आता हूँ तो आपके जो क्वेश्चन नंबर 1 से लेके फोर्थ, अ, वन मार्कर क्वेश्चन है, मैंने आपको बोला ही है सारे वन मार्कर्स आपको करने ही हैं यहाँ से। इसके बाद गाइस क्वेश्चन नंबर एट्थ, नाइन, टेंथ आपके लिए इलेवेंथ, ट्वेल्थ, ये सारे इंपॉर्टेंट है गाइस। 12 के बाद क्वेश्चन नंबर 13 आपको इंपॉर्टेंट है गाइस, तो ये भी अच्छे से प्रिपेयर करो। नेक्स्ट गाइस इसकी बात करूँ तो क्वेश्चन नंबर 15 आपके लिए इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर 17 और 18 भी गाइस आपको 2 मार्कर्स, 18 भी गाइस आपको 2 मार्कर्स में आ सकता है। तो होप सो गाइस आपको ये सारे चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मार्क कर ले होंगे। गाइस मैंने ऑलमोस्ट सारे न्यूमेरिकल्स आपको बोले हैं करने, क्योंकि न्यूमेरिकल्स गाइस आपकी प्रैक्टिस सही होंगे, राइट। तो अगर आप उसको स्किप करोगे या सिर्फ 2-3 रट के करोगे तो गाइस उससे काम नहीं बनेगा, वो न्यूमेरिकल कुछ भी पूछ सकता है। इसलिए एटलीस्ट NCERT वाले तो आपको सारे ही प्रिपेयर करने हैं। आपको कोई भी न्यूमेरिकल समझ नहीं आया तो कमेंट करो, मैं आपको उसका सोल्यूशन बताऊँगा, हेल्प कर दूंगा मैं आपकी, राइट। तो होप सो गाइस आपको वीडियोस पसंद आए होगा। अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ताकि वो लोग भी बहुत ईजिली पास हो जाए जो लास्ट मिनट पढ़ाई कर रहे हैं, ठीक है। तो मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care, bye bye.